तो दोस्तों आईए देखते हैं तुला राशी फल 2019 का क्या कहता है? साल 2019 की शुरुवात में शनी धनू राशी, गुरू व्रिश्चिक राशी और राहू 6 मार्श 2019 को मिथुन राशी में रहेगा. वही केतू, धनू राशी, गुरू राशी परिवर्तन कर 30 मार्च को धनू राशी और 25 अप्रेल को व्रिश्चिक राशी में गोचर कर रहे हैं. पांच नवंबर को ये वापस धनुराशी में गोचर करेंगे, 10 अप्रेल को वक्री होकर 11 अगस्त को मारगी होगे, शनी 30 अप्रेल को वक्री होकर 18 सितंबर को मारगी होगा, तुलाराशी के लोगों का पारिवारिक जीवन सामाने रहेगा, परिवार में कोई उत्सव या समा सकता है वैवाहिक जीवन की बात करें तो इस साल आपका जीवन बिगड सकता है जीवन साथी की कम्पनी आपको पसंद ना आए पहस हो सकती है लेकिन ज्यादा गंभीर होने की जरूरत नहीं काम की वजह से आपको बाहर जाना पड़ सकता है इस इस वज़े से हो सकता है आपके पार्टनर से थोड़ी दूरी आ जाए, कोशिश करें कि उनके साथ कम्मुनिकेशन बनाए रखें, जिससे की आपके बीच में मिसंडेस्टैंडिंग ना होने पाए, सेहत की बात करें तो इस साल सेहत को लेकर जादा चिंता करने की जरूरत नह आकरी मिनट पर निराशा हाथ लग सकती है, समय पर काम पूरा नहीं कर पाएंगे, कोई कारे प्रदर्शन खराब हो सकता है, काम में देरी की संभावना है, आपको समझ में नहीं आएगा कि आपके साथ क्या हो रहा है, केतू की दशा से गुजर रहे जातकों के लिए ये सम साल कोई नया काम शुरू कर सकते हैं, मार्च के बाद आपके काम में तेजी आएगी और आपको काम में सफलता मिलेगी, सेल्स या मार्केटिंग में आप रिकॉर्ड तोड सकते हैं, इस साल आपकी आर्थिक स्थिती बढ़िया रहेगी, पैसों को लेकर किसी भी तरह की चि सिंगल लोगों की जिन्दगी में प्यार के रंग भर सकते हैं, रिष्टे की वज़े से आपकी जिन्दगी में खुशी आएंगी, किसी अन्यधर्म की जाती की व्यक्ति के साथ आपके संबंद बन सकते हैं, दोस्तों इस साल आपको बहुत सारे उपाय करने की जरूरत नही तो दोस्तों ये तो था तुला राशी फल 2019 का शेयर करें और इंप्रेस करें अपने दोस्तों को, कल फिर हाजिर होंगे एक नए वीडियो के साथ